Hello everyone, welcome to NEETRANKERS। इस वीडियो में हम बात करेंगे Respiratory Volumes और capacities के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये हमारा लंग्स है और जब हम सांस लेते हैं तो इसका वॉल्यूम बढ़ता है और जब हम सांस छोड़ते हैं तो इसका वॉल्यूम घटता है। तो एक प्रश्न तो यही आता है कि नॉर्मल कंडीशन में हम कितनी हवा अंदर लेते हैं और कितनी बाहर छोड़ते हैं। तो नॉर्मली हम जितनी हवा अंदर लेते हैं उसे हम कहते हैं TIDAL VOLUME, जो कि 500 ml होती है। तो नॉर्मल कंडीशन में हम 500 ml हवा अंदर लेते हैं और 500 ml बाहर छोड़ते हैं, जिसे हम TIDAL VOLUME कहते हैं। इसकी डेफिनेशन हो जाएगी volume of air inspired और expired during a normal respiration. तो ये तो हो गई बात TIDAL VOLUME की। अभी जो लंग की कंडीशन आपको दिख रही है उसमें हमने सांस अंदर ले रखा है और ये हमने सांस बाहर छोड़ दिया। अब अगला प्रश्न ये आता है कि नॉर्मली सांस छोड़ने के बाद हम कितनी और हवा बाहर निकाल सकते हैं। तो नॉर्मली सांस छोड़ने के बाद हम जितनी हवा बाहर निकाल सकते हैं उसे हम कहते हैं एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। ये वो वॉल्यूम है जो रिजर्व होता है एक्सपिरेशन के लिए, जिसे हम आसानी से नहीं जोर लगा के यानी फोर्सफुली बाहर निकालते हैं, और ये होता है 1000 से 1100 ml। इसकी डेफिनेशन हो जाएगी additional volume of air a person can expire by a forcible expiration. यहां पर लिखा गया है additional volume of air. Additional क्यों लिखा गया है? क्योंकि पहले तो हम TIDAL VOLUME निकालेंगे, ये TIDAL VOLUME के बाद यानी कि 500 ml के बाद हम फोर्सफुली कितनी हवा निकाल सकते हैं वो हवा आता है एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम में। सबसे पहले TIDAL VOLUME नॉर्मली तो हम सांस निकालेंगे ही, उसके बाद आता है एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ सकता है कि फोर्स एक्सपिरेशन के बाद क्या हमारा लंग्स पूरी तरीके से खाली हो जाता है? तो इसका जवाब है नहीं, इसमें अभी भी कुछ मात्रा में एयर होती है जिसे हम रेजिडुअल वॉल्यूम कहते हैं, जो कि लगभग 1100 से 1200 ml होती है। तो रेजिडुअल वॉल्यूम की डेफिनेशन हो जाएगी volume of air remaining in the lungs even after a forcible expiration. ये मिनिमम वॉल्यूम ऑफ एयर है जो हमारे लंग्स में होती है। तो अभी जो आपको लंग की कंडीशन दिख रही है वो है फोर्स एक्सपिरेशन की, यानी कि हमने फोर्सफुली सांस को बाहर छोड़ रखा है। तो हम सांस को अंदर लेते हैं ताकि हम नॉर्मल कंडीशन में आ सकें। तो ERV अंदर आएगा, अब TIDAL VOLUME अंदर सांस लिया और छोड़ा, ये नॉर्मल कंडीशन है। अब अगला प्रश्न ये आता है कि हम नॉर्मली सांस अगर बाहर छोड़ दें, यानी कि अभी जो आपको कंडीशन दिख रही है ये नॉर्मली सांस हमने बाहर छोड़ रखा है, उसके बाद हमारे LUNGS में टोटल कितनी एयर होती है, तो अभी आपको दिख रहा है कि हमारे LUNGS में इस समय एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है और रेजिडुअल वॉल्यूम है। इन दोनों को हम कहते हैं FUNCTIONAL RESIDUAL CAPACITY। तो FRC equal to हो जाएगा ERV यानी कि expiratory reserve volume plus residual volume. इनका सम करेंगे तो 2100 से 2300 ml आता है। और FRC की डेफिनेशन हो जाएगी यानी कि FUNCTIONAL RESIDUAL CAPACITY की volume of air that will remain in the lungs after a normal expiration, यानी कि हमने अगर नॉर्मली सांस बाहर छोड़ा उसके बाद हमारे LUNGS में कितनी एयर है वो होती है FUNCTIONAL RESIDUAL CAPACITY। अब फिर से हम सांस अंदर ले लेते हैं। अब अगला प्रश्न ये आता है कि नॉर्मल सांस अंदर लेने के बाद यानी कि नॉर्मल इंस्पिरेशन के बाद हम कितना अमाउंट ऑफ एयर एक्स्ट्रा और अपने LUNGS में भर सकते हैं, यानी कि नॉर्मली सांस लेने के बाद हम कितना और हवा, कितनी और हवा अपने LUNGS में भर सकते हैं। तो उस वॉल्यूम को हम कहते हैं इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, जो कि होता है 2500 से 3000 ml। ये वो वॉल्यूम ऑफ एयर है जिसे हम फोर्सफुली इंस्पायर करते हैं, यानी जोर से, जिसे कहते हैं ना गहरी सांस लेना। इसकी डेफिनेशन हो जाएगी इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम की, additional volume of air a person can inspire by a forcible inspiration. यहां पर एडिशनल की बात क्यों हो रहा है, क्योंकि सबसे पहले तो आप TIDAL VOLUME इन करेंगे ही। TIDAL VOLUME पहले तो आप नॉर्मली सांस लेंगे, नॉर्मल सांस लेने का मतलब TIDAL VOLUME अंदर आएगा ही, 500 ml आप सांस लेंगे ही। 500 ml सांस लेने के बाद आप एक्स्ट्रा और कितना हवा फोर्सफुली यानी जोर लगा के आप अपने LUNGS में भर सकते हैं, उसे कहेंगे इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। तो उसे हम अंदर लेंगे। अब जो कंडीशन आपको LUNGS की दिख रही है, ये LUNGS पूरी तरीके से भरा हुआ है, यानी ये मैक्सिमम कैपेसिटी पे है। इससे ज्यादा हवा अब हम अपने LUNGS में नहीं भर सकते, यानी ये मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एयर है जो आप LUNGS में रख सकते हैं। इसे हम कहेंगे TOTAL LUNG CAPACITY, यानी कि इससे ज्यादा हवा आप अपने LUNGS में नहीं रख सकते हैं, ये मैक्सिमम लेवल है। तो TOTAL LUNG CAPACITY equal to हो जाएगा IRV plus TV plus ERV और प्लस RV, यानी कि inspiratory reserve volume plus tidal volume plus expiratory reserve volume plus residual volume. सबको प्लस करने पे आता है TOTAL LUNG CAPACITY 4500 से 6000 ml।
इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। Total volume of air accommodated in the lungs at the end of a forced inspiration. ध्यान दीजिए, फोर्स्ड इंस्पिरेशन के बाद जो वॉल्यूम होता है लंग्स में उसे कहते हैं TOTAL LUNG CAPACITY. तो अभी जो आपको लंग की कंडीशन दिख रही है वो है फोर्स इंस्पिरेशन की, यानी हमने गहरी सांस ले रखी है, यानी पूरा लंग्स हवा से भर रखा है। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि इन सभी वॉल्यूम में आप कितना मैक्सिमम वॉल्यूम बाहर निकाल सकते हैं, यानी कि फोर्स इंस्पिरेशन के बाद आप कितना मैक्सिमम हवा बाहर निकाल सकते हैं, तो आप यहाँ देख के ही बता सकते हैं कि मैक्सिमम हवा निकालने के लिए हमें आईआरवी निकालना है, टीवी निकाल सकते हैं, ईआरवी निकाल सकते हैं, रेजिडुअल वॉल्यूम नहीं निकाल सकते हैं। तो निकालते हैं आईआरवी, टीवी और एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम ईआरवी। अब ये कंडीशन आ गई फोर्स एक्सपिरेशन, यानी कि हमने पूरा जोर लगा के सांस बाहर छोड़ दिया है। तो हमने कितना क्या क्या छोड़ दिया है बाहर, आईआरवी, TIDAL VOLUME और ईआरवी। इन तीनों को मिला के हम कहते हैं VITAL CAPACITY. और VITAL CAPACITY बराबर हो जाएगा आईआरवी प्लस टीवी प्लस ईआरवी। इन सबको ऐड करेंगे तो आ जाएगा लगभग 3400 से 4800 एमएल। इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। तो डेफिनेशन हो जाएगी VITAL CAPACITY, CAPACITY की, the maximum volume of air a person can breathe in after a forced expiration. अभी जो कंडीशन आपको लंग की दिख रही है ये है फोर्स एक्सपिरेशन की, यानी कि लंग्स पूरी तरीके से खाली है, केवल रेजिडुअल वॉल्यूम है अंदर। इस कंडीशन के बाद आप मैक्सिमम कितनी और हवा लंग्स में भर सकते हैं, तो जाहिर सी बात है इसमें VITAL CAPACITY के बराबर इसमें अभी और भरा जा सकता है मैक्सिमम। तो वही इस डेफिनेशन में लिखा है कि the maximum volume of air a person can breathe in after a forced expiration और the maximum volume of air a person can breathe out after a forced inspiration, जो हमने अभी किया है। यानी कुल मिला के VITAL CAPACITY वो वॉल्यूम है जो आप अपने लंग्स के अंदर और बाहर मैक्सिमम किसी भी कंडीशन में कर सकते हैं। तो अगर LUNG CAPACITY की बात करें, अगर TOTAL LUNG CAPACITY की बात करें, तो VITAL CAPACITY में अगर हम रेजिडुअल वॉल्यूम ऐड कर दें तो TOTAL LUNG CAPACITY आ जाएगी। यानी LUNG CAPACITY का एक फॉर्मूला और हो जाएगा VITAL CAPACITY plus residual volume. ये काफी इंपॉर्टेंट है, काफी पूछा जाता है। तो अभी जो लंग की कंडीशन है ये है फोर्स एक्सपिरेशन की। अब इसे फिर से हम नॉर्मल कंडीशन में लाएंगे, यानी ईआरवी अंदर फिर TIDAL VOLUME अंदर। अब ये नॉर्मल हो गया, यानी TIDAL VOLUME बाहर अंदर, नॉर्मल एक्सपिरेशन नॉर्मल इंस्पिरेशन। तो अभी जो कंडीशन है लंग की उसमें हमने नॉर्मली इंस्पायर कर रखा है, यानी कि नॉर्मली सांस अंदर ले रखा है।
अब अगला क्वेश्चन ये आता है कि नॉर्मली सांस अंदर लेने के बाद हम मैक्सिमम कितनी हवा बाहर निकाल सकते हैं। तो आप देख के ही बता सकते हैं कि नॉर्मली सांस अंदर लिया है, इसका मतलब TIDAL VOLUME अंदर है। नॉर्मली सांस अंदर लेने के बाद हम मैक्सिमम क्या-क्या निकाल सकते हैं? हम TIDAL VOLUME निकालेंगे, उसके बाद एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम निकालेंगे। इन दोनों को हम मैक्सिमम निकाल सकते हैं। तो TIDAL VOLUME बाहर, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम बाहर, इन दोनों को मिला के हम कहते हैं EXPIRATORY CAPACITY। और EXPIRATORY CAPACITY होती है tidal volume plus expiratory reserve volume, और ये होता है 1500 से 1600 एम एल। इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। Total volume of air a person can expire after a normal inspiration. ध्यान दीजिए, EXPIRATORY CAPACITY नॉर्मली सांस लेने के बाद देखी जाती है, यानी कि नॉर्मली हमने सांस ले लिया, अंदर ले लिया, उसके बाद हम कितना मैक्सिमम निकाल सकते हैं, तो जाहिर सी बात है TIDAL VOLUME तो निकलेगा ही, उसके बाद एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम भी निकलेगा। तो EXPIRATORY CAPACITY आ जाएगी TIDAL VOLUME प्लस ईआरवी। तो अभी जो लंग की कंडीशन आपको दिख रही है ये है फोर्स एक्सपिरेशन की, यानी कि हमने सांस बाहर छोड़ रखा है, इसे हम नॉर्मल करते हैं, ईआरवी अंदर और TIDAL VOLUME अंदर। ये अब नॉर्मल सांस चल रही है, TIDAL VOLUME अंदर, TIDAL VOLUME बाहर। अब अगला क्वेश्चन ये आता है कि नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद, यानी कि नॉर्मली सांस छोड़ने के बाद हम कितना वॉल्यूम ऑफ एयर अंदर ले सकते हैं। फिर से क्वेश्चन सुनिए, नॉर्मली सांस छोड़ने के बाद हम कितना टोटल अमाउंट यानी कि कितना मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एयर अंदर ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख के ही बता सकते हैं कि नॉर्मली सांस छोड़ने के बाद सबसे पहले TIDAL VOLUME अंदर आएगा और फिर आईआरवी भी अंदर आएगा। तो आप देख पा रहे हैं TIDAL VOLUME अंदर आएगा, उसके बाद आईआरवी भी अंदर आएगा। इसे हम कहेंगे INSPIRATORY CAPACITY, यानी INSPIRATORY CAPACITY इक्वल टू हो जाएगा tidal volume plus inspiratory reserve volume, जो कि 3000 से 3500 एम एल होता है। इसका डेफिनेशन देख लेते हैं। Total volume of air a person can inspire after a normal expiration. ध्यान दीजिए, INSPIRATORY CAPACITY नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद देखी जाती है, यानी पहले नॉर्मल सांस हमने छोड़ दिया, उसके बाद हम टोटल कितना अंदर ले सकते हैं, तो टोटल हमें, तो टोटल हम TIDAL VOLUME प्लस आईआरवी यानी कि इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम के बराबर ले सकते हैं, जो कि 3000 से 3500 एम एल होता है। तो अभी जो आपको लंग की कंडीशन दिख रही है ये है फोर्स इंस्पायरेशन की, इसे हम नॉर्मल कर देते हैं।
अब ये नॉर्मल कंडीशन हो गई है। तो यहाँ पर हमने सभी वॉल्यूम और कैपेसिटी डिस्कस कर ली है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।